हेलो गाइज कैसे आप सब लोग आज सा करता हूं आप सब लोग ठीप होंगे तो आज सामके पांच के लगवग बच चुके हैं तो मैंने सुचा आज एक ब्लोग शूट कर लेता हूं तो आज मैं आया हुआ हूं खेतों की तरफ आपको दिखान ले जा रहा हूं यह हमारे ग पाइन यूर का बीज आई बहुत खतरनाग गाए एक पेड़ बहुत मोटा है और देखें दूस्तों हमारे गयों है जो इन गयों में पानी लग रहा दूसरा पानी दूसरा पानी चल रहा अभी तक आपको दिख रहा होगा वो बीडियो में हमारे काका जी पानी मोड रहे ह और यह हमारे काका जी जुमूंद होता नहीं है और यह हमारे सुरेश काका है तो देख यह दोस्तों यह हमारी जुपड़ी है यह बैठकर हम रखवाली करते हैं रात को यहां पर क्या है रोजड़ों का रमबाद है जो हम यहां इस जुपड़ी के उपर छण रहे हैं यह देखिए यह हमारे यहां पर बिस्तर इस्तर रखे हुए हैं यह खाट है उपर और यह उपर वोश के लिए पल्ली तनी हुई है और हम यहां से रखवाली करते हैं यह देखिए हमारा खेत जहां तक आपको सर्शु के पीले-पीले फुल दिखाई दे रहे हैं वहां तक हमारी खेती आई और यह हमने आपको दिखाया गम यह हमारे गयों है और यह आपको दिख रहा है खेत में आद्मी बना रखा यह यह आदमी बनाया है मतलब कि रोजड़े आते हैं तब वो समझने पाते कि यहां पर आदमी भी है या नहीं ये देखिये इसको कट्टा बाहनद रखा है और ये हमने गुड़ा इसलिए बना रखा है रोजड़े इसलिए आते हैं और वजक्कर भग जाते हैं और ये हमारी जोपडी है बड़ी यह देखिए हमारे काका है और यहां पर बिजली चल रही है पानी आ रहा है यह रही हमारे काका जी सारे दिन बीड़ी फोकने में लगे रहते हैं